मैं बहुत इतना बड़ा वेक्ति नहीं हूँ और ना मैं ही हूँ जो चीजों को बदल सकता हूँ मुझे लगता है कि हम मिलकर चीजों को बदल सकते हैं, मैं चीजों को बदलू, ये संभव नहीं है दूसरी बात कि मैं यदि आपके लिए कुछ करपाने की स्थिती में हूँ तो मैं कोई एहसान नहीं करपा रहा हूँ ये मेरा कोई एहसान आपके उपर नहीं है ये इस सहर का जनप्रतिनीदी होने के नाते मैं ये अगमी जबाव देही और जिमेदारी समझता हूँ कि मेरे सहर का हर एक व्यक्ति यदि मुझसे कितना जादा से जादा लाव ले सके यदि आप लोगों ने प्यार देकर इस कम उमर में सहर का उप महापौर डिप्टी मेयर बनाया है तो मैं इसके बदले में आपको क्या दे सकूँ इसी उमीद से ये कोशिस और काम करने की इक्षा रखता हूँ आज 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 इस मुहीम को हम लोगों की जो मुहीम है अभी कंबल वितरन की मुहीम चल रही थी हम लोगों ने लगबग जब 2000 कंबल वितरन किया तो कई ऐसे बुदूर मेरे घर के ठीक बाहर जो है वो एक रिक्षा वालों के लिए खाने की जगा है तो वहीं से कई रिक्षा वाले आए कि कंबल लोड कर रिक्षा चलाने में नहीं बनता है यदि आप जैकेट हम लोगों को देंगे तो हम लोग रिक्षा वालों को भी थोड़ा सा रहत मिलेगे तो उनी की आवास को आवास बना कर मैंने ये सोचा कि पूरे सहर में लगबगं उन हर एक वेक्ति तक यह चीज़े पहुचे ये मैं आपको सुनिशित करता हूँ दूसरी बात हम कोई नेता नहीं है इसलिए जिन्दा बात नहीं भी बोलिएगा तो चलेगा और ना नेता बनना चाते है जहन में बस एकी है कि हम भागलपूर का बेटा है यही मेरी उपलब्दी है नेता नहीं बनना है एक साल के बाद चुनाओ का वक्त आएगा और बहुत बड़े बड़े वादों के साथ पूरी तैयारी के साथ लोग आपके बीच आएंगे हाथ जोडने के लिए कोई आप से हिंदू मुसल्मान पर भोट मांगेगा कोई बड़ा बड़ा ख्याली पुलाओ देकर भोट मांगेगा कोई और बहुत सारे वादों को करेगा लेकिन ना हम आपसे कोई वादा करने आए है ना आपको कोई हम बहुत हवा-हवाई बात करने आए हम सिर्फ आपसे यही कहने आए है कि यदि कभी भी आपको किसी भी तरह की आवशक्ता महसूस हो तो आप कभी भी हमारे घर पे हमारे दर्वाजे पर आ सकते हैं मेरा दर्वाजा हमेशा आप लोगों के लिए खुला है